Punjab police constable भर्ती पर रोक को लेकर पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट का बड़ा निर्णय। नमस्ते दर्शकों, आज हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण फैसले की जो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने पंजाब में हो रही कांस्टेबल भर्ती पर रोक लगाने को लेकर दिया है। इसका असर हजारों लोगों पर हुआ है जिन्होंने पंजाब कांस्टेबल का एग्जाम दिया है। तो बने रहिए। याचिकाकर्ता, जो कि पंजाब के बाहर के निवासी थे, उनका कहना था कि भर्ती विज्ञापन भेदभावपूर्ण है क्योंकि इसमें अन्य राज्यों के उम्मीदवारों के लिए कोई विशेष आरक्षण नहीं दी गई थी। लेकिन कोर्ट ने इनकी दलीलों को कैसे देखा, ये जानते हैं। कोर्ट ने माना कि 738 जनरल कैटेगरी वैकेंसी सभी आवेदकों के लिए खुली थी, चाहे उनका निवास किसी भी राज्य में हो। मतलब अगर आप पंजाब से नहीं भी हो तो भी आप इस श्रेणी के तहत आवेदन कर सकते हो बिना किसी भेदभाव के। कोर्ट ने यह भी कहा कि अगर आप प्रक्रिया में बिना किसी आपत्ति के हिस्सा लेते हो और बाद में असफल हो जाते हो तो आप बाद में उस प्रक्रिया को चुनौती नहीं दे सकते। कोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है जिसमें गैर पंजाब निवासियों ने पंजाब कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया को चुनौती दी थी, भेदभाव और संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन बताते हुए अनुच्छेद 14 और 16 के तहत। तो कोर्ट का फैसला था कि याचिकाकर्ताओं ने खुद इस चयन प्रक्रिया में भाग लिया था और असफल होने के बाद अब ये प्रक्रिया को चुनौती दे रहे हैं, जो कि स्वीकार्य नहीं है। इसलिए उनकी यह याचिका खारिज कर दी गई और कहा गया कि इस प्रक्रिया में कोई संवैधानिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं हुआ है। तो दोस्तों, यदि आप किसी चयन प्रक्रिया में भाग लेते हो तो उसके नियमों को पहले ही समझ लो और अगर भाग ले रहे हो तो बाद में उस प्रक्रिया को चुनौती देने का हक खो देते हो, खासकर अगर आपको उसमें सफलता नहीं मिलती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching video.